Raqesh Bapat Ne Khud Ko Joru Ka Gulam Kahe Jane Par Kashmera Shah Ko Diya Karara Jawab. जी हाँ, तो क्या है पूरी खबर, चलिए हम आपको बताते हैं इस वीडियो में। Well actor Raqesh Bapat Bigg Boss OTT के घर में नजर आए थे, जहां शो के अंदर ऑडियंस को उनकी और शमिता शेट्टी की केमिस्ट्री काफी ज्यादा पसंद आई थी। इसी दौरान एक्ट्रेस कश्मीरा शाह ने उन्हें जोरू का गुलाम कमेंट किया था। अब घर से बाहर आने के बाद राकेश ने उन्हें जवाब दिया है। जी हाँ, जहां एक इंटरव्यू के दौरान राकेश ने कहा, मैं कहूंगा कि मैं जोरू का गुलाम नहीं हूं, मैं एक केयरिंग पति हूं, क्योंकि मैं हमेशा अपनी वुमेन को स्पेस, ट्रीटमेंट और सम्मान देता हूं। मैं इसे क्रॉस नहीं करता। मैं अपनी वुमेन को एक रानी की तरह मानता हूं और एक आदमी को यही करना चाहिए, क्योंकि वह प्यार और बहुत अधिक देखभाल है। इसीलिए कहीं ना कहीं मैं अपने लोगों को स्पेशल ट्रीट करता हूँ। ये आपको जोरू का गुलाम नहीं बनाता। Raqesh Bapat आगे कहते हैं कि कई बार आप झुकते हैं क्योंकि आप उन्हें प्यार देना चाहते हैं। इसका मतलब ये नहीं होता कि आप जोरू के गुलाम हैं। मैं हमेशा ऐसा ही रहा हूं और ये मुझे कमज़ोर नहीं बनाता। ये स्टैंड लेने के बारे में नहीं है, ये बस इतना है कि मैं कुछ चीज़ें इग्नोर कर देता हूँ। मैं सामने वाले की खुशियों के लिए चीज़ें इग्नोर कर देता हूँ। जोरू का गुलाम बस एक नाम है, मुझे पता है कि मैं क्या हूँ। जी हाँ, इस तरह से Raqesh Bapat ने Kashmera Shah को दिया है करारा जवाब। वेल, आपका क्या कहना है Raqesh Bapat के इस जवाब पर, बताइएगा जरूर कमेंट सेक्शन में। और इसी तरह की अपडेट्स के लिए फॉलो करते रहिए हमारे चैनल pressnewstv को।